हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे मीठा। तो मीठे को बनाने के लिए यहाँ पर हमने गैस पर रखा एक पैन और हम अपनी गैस को मीडियम फ्लेम पर रखेंगे और इसमें एक चम्मच देसी घी डालेंगे। तो यहाँ पर हम अपने ड्राई फ्रूट्स को भून लेंगे, जो खाने में बहुत ही क्रंची से लगते हैं, इसलिए हम सबसे पहले ड्राई फ्रूट को भून लेंगे। ड्राई फ्रूट्स में हमने बादाम लिए हैं, काजू लिए हैं और पिस्ते को हमने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अब यहाँ पर हम डालेंगे वर्मसीली सेवई। तो यहाँ पर हम आधी कटोरी वर्मसीली सेवई को लेंगे। ये मीठा हम सेवई से ही बनाएँगे, तो इसको हम इसमें अच्छे से रोस्ट कर लेंगे और जब हमारी सेवई का कलर चेंज हो जाएगा तभी हम इसमें हम 300 ग्राम दूध डाल देंगे और इसको अच्छे से पकने देंगे। तो यहाँ पर हमें दूध कम लग रहा था तो हमने एक कप इसमें दूध को और ऐड किया है। तो यहाँ पर हमारा आधा लीटर दूध इस्तेमाल हुआ है और इसको हम अच्छे से पका लेंगे। सेवई को गलाने तक हमें पकाना है। जब तक हमारी सेवई पक रही है तब तक हम चलिए कस्टर्ड बना लेते हैं। आधा कटोरी दूध ले लेंगे और इसमें एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें कोई भी गुठली ना रहे, इसलिए बहुत ही अच्छे से इसको मिक्स करना है। और यहाँ पर हमारे दूध में अच्छे से उबाल आ चुका है और सेवई भी हमारी गल गई है। इसकी साइडों को भी हम खुरच लेंगे। इस तरह खुरच कर हम इसमें डाल देंगे। यहाँ पर हम लेंगे तीन से चार चम्मच चीनी के, इसको हम ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से पका लेंगे। अब यहाँ पर हमने जो कस्टर्ड लिया है उसको भी हम थोड़ा-थोड़ा करके हिलाते हुए इसमें डाल लेंगे और अपने कंटिन्यू चलाते रहेंगे, जिससे कस्टर्ड हमारा नीचे चिपके नहीं। तो यहाँ पर हमें कस्टर्ड को चलाते रहना जब तक कि चलाना है, जब तक कि ये गाढ़ा ना हो जाए। और जब ये गाढ़ा जैसे ही गाढ़ा होगा तो यहाँ पर हमारी आप देखेंगे कि बहुत ही अच्छे से सेवई बनकर तैयार हो गई है। अगर आप चा-, खाना चाहें तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप पतली रखना चाहें तो थोड़ा आप इसको पतला भी रख सकते हैं। सेवई अच्छे से गाढ़ी हो चुकी है, सेवई अच्छे से पक चुकी है, तो गैस को हम बंद कर देंगे और इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो यहाँ पर हम लेंगे दो आम। यहाँ पर हमने दशहरी आम का इस्तेमाल किया है, तो इनको हम काट लेंगे और इसको हम मिक्सर जार में डालकर इसको ग्राइंड करेंगे। तो यहाँ पर हम इसमें डालेंगे आधा कप दूध, हमें ज़्यादा दूध नहीं डालना है।
आधा कप दूध डालेंगे और तीन से चार चम्मच चीनी के डालेंगे, क्योंकि हम सिमई में पहले भी चीनी डाल चुके हैं और दशहरी आम मीठा भी होता है। तो यहाँ पर हम तीन चम्मच चीनी के ही डालेंगे, इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और यहाँ पर देखेंगे कि हमारा अच्छा सा पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए सिवई भी हमारी ठंडी हो चुकी है। अब हम ठंडी सिवई में अपना हम आम का ये पेस्ट डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आम का सीज़न है और आप आम से बनने वाली ये बहुत सी रेसिपीज़ हैं।
और बहुत।
बहुत सी रेसिपीज़ जो हैं वो हमारे चैनल पे भी अपलोड हैं, उन्हें आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। और आप अगर हमारे चैनल पे नए हों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हमारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। हमारी वीडियो को लाइक कर दिया करें और कमेंट करना ना भूला करें, क्योंकि आपसे हमको मोटिवेशन मिलता है कि हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आ रही है या नहीं। आप अगर कोई नई रेसिपी देखना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताएं। तो यहाँ पर हमने आम को और सेवई को अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप अगर इसे पतला रखना चाहें तो आप रख सकते हैं, लेकिन ये हमको डिज़र्ट इतना ही अच्छा लगता है। आप यहाँ पर देखेंगे कितना बढ़िया सा हमारा ये डिज़र्ट बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए जो हमने ड्राई फ्रूट्स तल कर रखे थे उनको हम इस पर डाल देते हैं और गार्निश कर लेते हैं हम अपने ड्राई फ्रूट्स से। तो ये हमारी बहुत ही अच्छी सी डिज़र्ट बनकर तैयार हो जाती है। तो आप इसको चाहें तो ईद पर बनाकर ट्राई करें और इसको आप बनाने के बाद में एक घंटे फ्रिज में रखेंगे तो ये ठंडी ठंडी डिज़र्ट आपकी बहुत ही शानदार बनकर तैयार होगी। तो चलिए मिलते मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।